युवा कांग्रेस हमीरपुर के प्रवक्ता एवं महासचिव निशांत शर्मा ने आरोप लगाया कि प्रदेश के हर वर्ग को ठगने वाली वर्तमान प्रदेश सरकार ने जिला हमीरपुर के हजारों बेरोजगार युवा को भी नहीं बख्शा है, जिन्हें बीते तीन से पाँच महीनों से बेरोजगारी भत्ता नहीं मिल रहा है। उन्होंने आंकड़े जारी करते हुए कहा कि जिला के लगभग पाँच हजार पाँच सौ तिहत्तर युवाओं को तीन से पाँच माह का भत्ता अभी तक नहीं दिया गया है। यह चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि हर माह युवाओं को एक हजार रूपए बेरोजगारी भत्ता दिया जाता है, लेकिन जिला के हजारों युवाओं को बहाने लगाकर इस भत्ते से महरूम कर सताया जा रहा है। वर्तमान की भाजपा सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए निशांत शर्मा ने कहा कि सरकार को इस पर स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए, क्योंकि सरकार की या तो अफसरशाही पर नकेल ढीली है या फिर जिला के युवाओं से जानबूझकर सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अगर युवाओं को जल्द बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया गया तो युवा कांग्रेस सरकार व संबंधित विभाग के अधिकारियों व कर्मचारियों का घेराव करने जैसा कदम उठाने से पीछे नहीं हटेगी। उन्होंने चिंता जाहिर करते हुए कहा कि किसान हो या व्यापारी या फिर कर्मचारी व पेंशनर, हर वर्ग से किए वायदों से सरकार अब तक मुकरी ही है और अब बेरोजगारों को भी सरकार छल रही है। उन्होंने कहा कि सरकार शासन प्रशासन व्यवस्था को संभालने में नाकाम साबित हो रही है। जनता की मूलभूत सुविधाओं और आवश्यकताओं को समझने और उनको पूरा करने में भी राज्य सरकार नाकाम साबित हो रही है। जिला हमीरपुर के साथ उपेक्षित रवैया ही बीते तीन सालों से सरकार ने अपनाया है, लेकिन अब जिला के हक हुकूकों की अनदेखी की कीमत प्रदेश सरकार को चुकानी होगी, जिसके लिए सरकार तैयार रहे। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।